Hello friends, welcome to amazing kitchen recipes. तो आज इस वीडियो में मैं आपके संग बहुत ही टेस्टी और बहुत ही इजी beans ki sabzi की रेसिपी शेयर कर रही हूँ और ये बहुत ही यम्मी लगती है। तो चलिए बनाते हैं beans ki sabzi. उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो यहाँ पे beans ki sabzi बनाने के लिए मैंने हाफ के जी बीन्स लिया है और बीन्स को मैंने अच्छे से वॉश करके और फिर एक कपड़े से वाइप कर लिया है। अब मैं इसे कट करूँगी। तो यहाँ पे मैंने बीन्स को बिल्कुल छोटे-छोटे पीसेस में कट किया है। अब यहाँ पे मैं एक कढ़ाई चढ़ा रही हूँ और इसमें चार से पाँच बड़े चम्मच मस्टर्ड ऑयल डाल रही हूँ। ऑयल को गर्म होने देंगे। तो ऑयल गर्म हो गया है तो इसमें मैं डाल रही हूँ आधी छोटी चम्मच जीरा और सात से आठ दाने मेथी के। और यहाँ पे मैंने आठ से नौ कलियाँ लहसुन की ली थी जिन्हें मैंने अच्छे से कूट लिया था और उसे भी मैंने डाल दिया। तो यहाँ पे गार्लिक को आपको अच्छे से क्रश करके या कूट करके डालना है, पेस्ट नहीं डालना है। और हल्का सा ब्राउन करेंगे इसे, बिल्कुल लाइट। और अब इसमें मैं ऐड करूँगी एक मीडियम साइज़ की अनियन फाइन चॉप। तो आपको बिल्कुल बड़े साइज़ की अनियन नहीं लेनी है, बिल्कुल एक छोटी सी मीडियम साइज़ की अनियन लेनी है। और इसे अब ब्राउन होने तक भूनेंगे। तो ये देखिए, जब इस तरीके से भुन जाए तो फ्लेम को या तो आप बंद कर दें या बिल्कुल लो कर दें। और अब इसमें हम ड्राई मसाले ऐड करेंगे। तो इसमें आधा छोटा चम्मच मैं डाल रही हूँ हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच मैं डाल रही हूँ काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच ही मैंने डाला धनिया पाउडर। फ्लेम बिल्कुल लो रखना है। और इसमें अब मैं एक मीडियम साइज़ टमाटो यानी टमाटर डाल रही हूँ रफली चॉप्ड। और अब टमाटर को तब तक पकाएंगे जब तक कि अच्छे से मैश ना हो जाए। थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ ताकि टमाटर जल्दी से कुक हो जाए और अच्छे से मैश हो जाए। तो फ्लेम को अब मीडियम कर लें और टमाटर को अच्छे से भून लें। तो ये देखिए, टमाटर बहुत अच्छे तरीके से मैश हो गया है और भुन गया है मसाला बहुत अच्छे से। तो अब इसमें बीन्स ऐड कर देंगे जो मैंने चॉप करके रखी थी और अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब इसमें मैं स्वाद अनुसार नमक यानी सॉल्ट ऐड करूँगी। तो बहुत अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और फिर अब इसमें सॉल्ट ऐड करेंगे। तो मैंने थोड़ा सॉल्ट पहले भी डाला था, तो उसी के हिसाब से अब मैं फिर से इसमें सॉल्ट डाल रही हूँ। तो आपको अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक यानी सॉल्ट ऐड करना है। अच्छे से करेंगे मिक्स।
और इसे ढक करके पकाएंगे मीडियम फ्लेम में। और पानी बिल्कुल भी इसमें नहीं डालना है, आपको लो टू मीडियम फ्लेम में ही इसे कुक करना है। तो इसे ढक देंगे और इसे पकने देंगे। तो तीन से चार मिनट बाद चलिए एक बार चेक कर लेते हैं। तो अभी ये बहुत अच्छे से पका नहीं है, तो अभी इसे ढक देंगे और बीच-बीच में चलाते रहेंगे और इसे पका लेंगे। तो बीन्स की जो ये सब्जी है ये बिल्कुल तैयार हो गई है, बहुत अच्छे से ये कुक हो गई है और इसे पकने में पूरे आठ से नौ मिनट लगे हैं, एट टू नाइन मिनट्स। और अब इसमें मैं एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड कर रही हूँ और आप एक बार टेस्ट करके ज़रूर देखें। जब आपको लगे ये पक गई है और ये हल्की सी क्रंची है तब आपको फ्लेम को ऑफ कर देना है। और अब मैं इसे सर्व कर रही हूँ। तो ये बहुत ही टेस्टी लगती है और ये हल्की सी क्रंची रहती है तो इसका टेस्ट बहुत ही यमी आता है और बनाना भी बहुत ही आसान है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और कमेंट, और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Thank you for watching video.